ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी. लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी. ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
और कार्यक्रम किसान की बात लेकर एक बार फिर से हाजिर हो चुकी हूँ मैं सीमा सती और मेरे साथ हैं
और किसान मित्रों, मैं हूं आज आपके साथ शशि कपूर। कीजिए स्वीकार हमारा नमस्कार।
नमस्कार। और जैसे कि आप जानते ही हैं कि कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा प्रायोजित कार्यक्रम किसान की बात, और इसमें हम खास तौर पे करते हैं किसानों की बात और किसानों की ढेर सारी बातें, उनके लाभ की हम साधन लेकर इस कार्यक्रम से जुड़ते हैं। लेकिन शशि, उससे पहले हम बताना चाहेंगे कि आज है कुछ खास दिन।
जी बिल्कुल, और हमारे सभी किसान बहन भाई जानते होंगे कि आज पाँच दिसंबर है और दुनिया भर में आज का जो दिन है ना, वो विश्व मृदा दिवस के रूप में मनाया जाता है।
जी। हाँ बिल्कुल, और संयुक्त राष्ट्र संघ जो कि जिसे हम यूएनओ बुलाते हैं, और उसने इसे पाँच दिसंबर को विश्व मृदा दिवस घोषित किया। और आम बोलचाल में तो आप जानते ही हैं कि हम मिट्टी की बात कर रहे हैं और आज मिट्टी दिवस और भारत की बात करें, मिट्टी की बात करें तो दोनों का नाता बिल्कुल साथ है। भारत की मिट्टी की बात और भारत के किसान। और आकर बात कर रहे हैं हम मिट्टी की, तो भारत की मिट्टी का जो देश प्रेम है वो तो है ही है, साथ ही हमारी जो 75 परसेंट यानी कि पचहत्तर प्रतिशत लगभग करीब हमारी खेती जो है किसानों पर है और हम उन पर निर्भर हैं। और मिट्टी की अगर बात करते हैं तो मिट्टी को हम माँ से भी जोड़ते हैं और जो कहते हैं ना कि धरती माँ, तो हम उस मिट्टी से जुड़े हुए हैं। और दुनिया भर की अगर हम बात करें तो जो मिट्टी होती है वो एक बहुत ज़रूरी प्राकृतिक संसाधन है, हमारी संपत्ति है, और जिस पर अगर किसी भी तरीके से नुकसान पहुंचता है तो इसका सीधा असर हम सब के जीवन पर पड़ता है। और अगर हम हर साल पाँच तारीख को, पाँच दिसंबर को विश्व मृदा दिवस के रूप में मनाते हैं ताकि हम सब जागरूक हो जाएं और ये जो मिट्टी है, मृदा है, इसको किस तरीके से हमें यूज करना है, किस तरीके से इसे बचाना है, इस बारे में जागरूकता फैलाने के लिए पाँच दिसंबर को चुना गया है।
बिल्कुल सीमा, और ये वार्षिक आयोजन मिट्टी, पौधों, जानवरों और मनुष्यों के बीच जटिल संबंधों को याद दिलाता है और इस अमूल्य संसाधन को संरक्षित करने की आवश्यकता पर जोर देता है। और मेरा ऐसा मानना है कि जितने मिट्टी में गुण हैं, शायद ही दुनिया की किसी और चीज में उतने गुण हों, क्योंकि जो भी चीज़ हमें प्राप्त होती है वो मिट्टी से होती है।
और इस दिन का उद्देश्य ये भी है कि हमारी जो मिट्टी है उसकी जो सेहत है ना वो ख़राब होती जा रही है, क्योंकि रासायनिक खादों का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हो रहा है।
हम्म।
हमारे जो किसान बहन भाई हैं वो रासायनिक खादों का, जो रासायनिक दवाई हैं उनका इस्तेमाल बहुत कम करें, क्योंकि देखिए कार्बन की जो मात्रा है मिट्टी में वो कम होती चली जा रही है। तो आप जैविक खादों की तरफ, जो प्राकृतिक खेती है, हमारी परंपरागत खेती है, उसकी तरफ आप बढ़ें, ताकि जो भी उत्पादन हमें मिले वो भी अच्छा हो और हमारे स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा हो।
बिल्कुल रुख करना चाहिए। हम्म। बिल्कुल, और हमारे ही स्वास्थ्य के लिए नहीं बल्कि ये जो मिट्टी होती है हमारे जानवरों के लिए, पशु पक्षियों के लिए, सभी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है, महत्वपूर्ण होती है। और मिट्टी को अगर अगर प्रदूषित कर रहे हैं तो पर्यावरण हम प्रदूषित कर रहे हैं, और जो कि एक गंभीर समस्या है। तो इसी से हमें जागरूकता उठानी है, खुद भी अवेयर होना है, खुद भी जागरूक होना है और साथ ही साथ अपने सभी जानकारों को भी जागरूक करना है कि किस तरह से हम मिट्टी का संरक्षण कर सकते हैं।
बिल्कुल, तो हमारे किसान बहन भाई जो सुन रहे हैं, हम तो यही कहना चाहेंगे कि जो मिट्टी की गुणवत्ता है ना उसको बनाए रखिए और वो गुणवत्ता बिगड़ ना जाए।
बिल्कुल।
अरे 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 अरे, क्या कर रहा है? इधर इधर इधर, हम बोल रहे हैं तेरे बीजू का।
उतला बोल रहा है?
हाँ, पक्षियों से तो हम खेत को बचा लेते हैं, पर इन घातक रसायनों से कैसे बचाएं?
मतलब?
देख बेटा, तू जो ये अंधाधुंध रसायन मिलाता है ना मिट्टी की सेहत बिगड़ने लगी है और जब माटी ही कमजोर पड़ जाएगी तो उपज कैसे सेहतमंद होगी? हाँ? अरे पहले ऐसा नहीं था, पूछना अपने बड़े बुजुर्गों से, कैसे फसल लहलहाती थी शुद्धता झलकती थी हाँ माटी भी तंदुरुस्त और लोग भी अरे अब पहली वाली बात कहाँ?
पर अब तो सब यही डाले हैं।
सब नहीं आज भी लाखों जागरूक किसान परंपरागत विधि से फसल उगा रहे हैं खर्चा कम और उपज की कीमत भी बेहतर पा रहे हैं रे बेटे एक्सपीरियंस से बता रहे हैं धूप में बाल सफेद नहीं किए हैं हाँ।
सच है? ठीक है भाई, मैं भी आज से जैविक खेती शुरू करूंगा।
माटी से प्रेम की परंपरा है परंपरागत खेती।
कार्यक्रम किसान की बात, और आज हम बात करेंगे खास तौर पे किसानों के लिए माननीय प्रधानमंत्री द्वारा ढेर सारी योजनाएं चलाई गई हैं और आज कुछ बात ऐसी ही होगी। और आज विषय तो हम बताएंगे ही, लेकिन विशेषज्ञ हमारे बीच आ चुके हैं डॉक्टर वाई आर मीना अपर आयुक्त विस्तार कृषि मंत्रालय से। और डॉक्टर साहब बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार जी, आपको और आपके सभी श्रोताओं को।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, और देखिए आज पाँच दिसंबर भी है डॉक्टर साहब, और आज विश्व मृदा दिवस भी है। तो सबसे पहले तो आप क्या कहना चाहेंगे आज जो विश्व मृदा दिवस मनाया जा रहा है?
विश्व मृदा दिवस पर मैं सभी किसान भाइयों को और खेती किसानी से जुड़े हुए जो भी युवक हैं या दूसरे लोग हैं, महिलाएं हैं, सभी को ढेर सारी बधाई अपनी ओर से और कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार की ओर से देना चाहूँगा। विषय क्योंकि विश्व मृदा दिवस किस लिए मनाया जाता है, तो इसका सीधे तौर पर है कि मृदा यानी मिट्टी,
जी।
हम्म।
जिसे हम माता के नाम से भी जानते हैं, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है खेती के लिए। जब हमारी मृदा में दम होगा, मृदा मजबूत होगी, तो निश्चित तौर पर हम अच्छा उत्पादन कर सकेंगे।
हम्म जी बिल्कुल।
अगर मृदा की तरफ हम ध्यान ना देंगे तो हम कितनी ही मेहनत करें, हम खेती से या किसानी से ज़्यादा लाभ नहीं ले सकते। तो मिट्टी का स्वास्थ्य बना रहे, इसके लिए हमें किसान भाइयों को जागरूक करने की ज़रूरत थी और माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसको बहुत ही तवज्जो दी। ये जो हम विश्व मृदा दिवस मनाते हैं, इसके अलावा सॉइल हेल्थ कार्ड है, जैसे मिट्टी की नियमित रूप से मतलब दो साल तीन साल बाद जांच होनी चाहिए, जिससे किसान को ये पता हो कि वो जिस मिट्टी में खेती कर रहे हैं उसमें किन पोषक तत्वों की प्रचुर मात्रा है, कौन से
जी। हम्म।
किनकी कमी?
पोषक तत्वों की कमी है, अगर कमी है तो हम उसकी आवश्यकता के पूर्ति करने के लिए कौन सी खाद डालें।
जी।
अनावश्यक रूप से जिन पोषक तत्वों की भरपूर मात्रा है उसको ना उपयोग में लाया जाए उन खाद और उर्वरकों को।
जी।
इससे किसान की जेब भी हल्की होगी क्योंकि उसको ज़्यादा खर्चा नहीं उठाना पड़ेगा और मिट्टी का जो स्वास्थ्य है वो भी बना रहेगा।
जी बिल्कुल। और अगर हम हमारे भाई लोग सभी समझ गए होंगे कि मिट्टी कितनी इंपॉर्टेंट है और कितना उसको हमें बचा के रखना है, उसको संरक्षित करना है। और डॉक्टर साहब, अगर अगर हम विषय की तरफ लौट आते हैं और अगर हम बात करते हैं माननीय प्रधानमंत्री द्वारा हमारे किसान भाइयों के लिए ढेर सारी योजनाओं हमारी लागू की गई हैं, तो उन्हीं में से कुछ योजनाओं की चर्चा आज हम करना चाहेंगे।
जी हाँ, जी हाँ।
तो आज हम चाहेंगे कि आप हमारे सभी किसान भाइयों को माननीय प्रधानमंत्री द्वारा कुछ खास योजनाओं के बारे में अवगत कराएं।
कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार ने किसानों के उत्थान के लिए, अच्छी खेती किसानी के लिए बहुत सी योजनाएं जिनका आपने अभी जिक्र किया है, चलाई हैं। उनमें जैसे सॉइल हेल्थ कार्ड की हम बात कर रहे थे,
जी।
हम्म।
है ना, क्रेडिट कार्ड की एक सुविधा है, किसानों को क्रेडिट कार्ड बनवा सकते हैं।
हम्म।
जब उनके जेब में पैसा नहीं हो तो वो सीजन में बैंक से पैसा ले सकते हैं, निकाल सकते हैं।
जी।
तो क्रेडिट कार्ड भी बहुत अच्छी वो है योजना।
केसीसी की बात कर रहे हैं सर आप? जी।
जी।
केसीसी किसान क्रेडिट कार्ड।
हम्म। जी।
ऐसे ही फसल बीमा योजना,
हम्म हम्म।
हम्म।
जब विपरीत परिस्थितियां हों, मौसम नागवार हो, ओलावृष्टि, सूखा, बाढ़, इस तरीके की अगर विपरीत परिस्थितियां आती हैं और किसान भाइयों को उनकी फसल से हाथ धोना पड़ता है या उसमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है, तो उससे बचने के लिए फसल बीमा योजना ये बहुत महत्वपूर्ण है।
हम्म जी।
तो ऐसे समय में किसान भाइयों को उसका मुआवजा सरकार की तरफ से दिया जाता है, फसल में जो नुकसान होता है उसका एक तरीका होता है। ऐसे ही बागवानी, क्योंकि बहुत ही लाभ का खेती किसानी में बागवानी एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है।
तो बागवानी के लिए बागवानी, समन्वित बागवानी विकास योजना, जिसे हम एम I D H भी कहते हैं, mission for integrated development of horticulture. बागवानी की अगर हम बात करते हैं तो इसमें फूलों की खेती, फलों की खेती, सब्जियों की खेती, कटाई उपरांत प्रौद्योगिकी, जिसमें आप फलों की अच्छे से पैकेजिंग, ग्रेडिंग, मार्केटिंग, इसके अलावा जब ग्लट आ जाता है यानी आवश्यकता से ज़्यादा उत्पादन अगर होता है तो आप सभी को पता है बाजार में किसान भाइयों को दाम सही नहीं मिल पाते, तो कटाई उपरांत प्रौद्योगिकी का ही पार्ट है पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट, यानी परिरक्षण फल और सब्जियों का। तो परिरक्षण जो है उसमें जैम, जेली, अचार, चटनी, मुरब्बा, बहुत से उत्पाद हैं। जब सस्ता बिक रहा हो आपका माल तो आप प्रोसेसिंग करके, वैल्यू एडिशन करके और उनको संरक्षित कर सकते हैं और बाजार में बेच सकते हैं। तो ये है, ये मशीनरी की एक योजना है जो कृषि, उसमें आजकल आप सभी को पता है कि मजदूरों की काफ़ी कमी है, मजदूर मिलते नहीं है गांव में। तो अगर कृषि के उन्नत उपकरण हों, कृषि के यंत्र हों, जिसमें ट्रैक्टर है, कंबाइंड हार्वेस्टर है और कई तरह के उपकरण हैं, वो सब अगर आपके पास हैं तो निश्चित तौर पर आप बड़ी सहूलियत से प्रभावी तरीके से खेती कर सकते हैं। तो कृषि यंत्रों का सपोर्ट भी मशीनरी, हमारा एक फार्म मैकेनाइजेशन डिवीज़न है, उसकी तरफ से योजनाएं चलाई जा रही हैं जिसको किसान भाई उसका लाभ ले सकते हैं। ऐसे ही बागवानी के साथ साथ दूसरे छोटे व्यवसाय हैं, जिन किसान भाइयों के पास ज़मीन ज़्यादा नहीं है, वो मधुमक्खी पालन कर सकते हैं, मशरूम की खेती वो कर सकते हैं और प्रशिक्षण लेकर के हमारे बहुत से भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद है, उसके लगभग सवा सौ से 140 के आसपास संस्थान हैं पूरे देश में, वहाँ से प्रशिक्षण वो प्राप्त करके और अपना कृषि संबंधित कोई व्यवसाय चालू कर सकते हैं, जिसमें पौधशाला प्रबंधन है, कटाई उपरांत प्रौद्योगिकी की ट्रेनिंग लेते हैं तो आप अचार, मुरब्बा, जैम, जेली, चटनी, स्क्वैश जो जूसेस हैं, ये सब बना करके बाजार में बेच सकते हैं वैल्यू एडिशन करके। प्रशिक्षण लेने के बाद में मशरूम की खेती, जिसके लिए बहुत ज़्यादा कोई ज़मीन की ज़रूरत नहीं है, घर के बरामदे में भी किया जा सकता है। वर्मी कंपोस्टिंग, केंचुए की खाद आजकल बड़ी मांग होती है उसकी भी, अगर प्रशिक्षण ले सकते हैं तो फार्म का जो हमारा वेस्ट है, चाहे पत्तियां हैं और दूसरा कचरा है, उसको भी आप एक अच्छी वैल्यू एडेड मतलब खाद जो है उर्वरक, उसमें खाद में उसको बदल सकते हैं, जिसे हम वर्मी कंपोस्ट कहते हैं।
जी। जी डॉक्टर साहब, एक हमारे किसान मित्र जुड़ चुके हैं, उनसे बात कर लेते हैं, क्या पूछना चाहते हैं। हेलो, नमस्कार, आप अपना नाम बताएं, कहाँ से बोल रहे हैं?
हाँ जी नमस्कार जी। मैं सुशील कुमार बोल रहा हूँ मथुरा से।
सुशील जी बताएं, आपका क्या सवाल है?
सर मैं ये कह रहा कि ये फसल बीमा योजना का जो जो हम कराते हैं उसमें नुकसान भी हो रहा है हमारा।
हम्म।
हम्म हम्म।
हम्म।
मतलब जैसे कि फ़सल का नुकसान हो गया, बारिश हुई है अन समय पे या ओलावृष्टि किसी भी कारण से।
हम्म।
अब वो फ़सल बीमा का जो हमें किसानों को प्रॉफिट मिलना था वो नहीं मिला। मैं मथुरा से बोल रहा हूँ इसलिए। और उसमें क्या पटवारी का अहम रोल है एक। ये अगर लिख के नहीं देता है कि यहाँ नुकसान नहीं हुआ, जबकि न्यूज़पेपर में सभी जगह पे ये सिद्ध भी हुआ कि पचास परसेंट नुकसान हुआ हमारे यहाँ।
जी, इस तरीके की समस्याएँ कई बार किसान भाइयों के सामने आती हैं। खासकर पटवारी या जो भी उसका आकलन करते हैं उनको जागरूक रहने की ज़रूरत है। अगर वो काम ठीक से नहीं कर रहे हैं तो कृषि में जो आपके दूसरे सीनियर ऑफिसर हैं, अधिकारी हैं, उनको आप संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि ये जो पटवारी हैं या जो दूसरे छोटे लेवल के अधिकारी हैं, ये राज्य सरकारों के तहत काम करते हैं। तो निश्चित तौर पर फिर भी दिशा निर्देश हमारे केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय की ओर से जब भी कोई ऐसी शिकायतें मिलती हैं तो राज्य सरकारों को दिशा निर्देश जाते हैं, क्योंकि जब तक आकलन नहीं होता, भले ही समाचार पत्रों में आया हो लेकिन उसका आकलन नहीं होता तब तक मुआवजा देने में दिक्कत आती है। तो आप जागरूक रहें, उसकी शिकायत करें, पटवारी नहीं कर रहा है तो दूसरे लेवल के जो अधिकारी हैं सीनियर, उनसे संपर्क करके और उसको नोट कराएँ।
चलिए सुशील जी, आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा।
और हम आपको बता दें कि अगर आप हमारे कार्यक्रम से जुड़ना चाह रहे हैं तो आज जो टेलीफोन लाइन है तेईस बयालीस दस बयासी, जी हाँ, तेईस बयालीस दस बयासी पे आप एट टू पे आप फोन कीजिएगा और आप हमसे कनेक्ट कर पाएंगे और कार्यक्रम इसी तरह से आगे बढ़ता रहेगा। उससे पहले लेते हैं एक अंतराल।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना।
मिलेगा पेंशन का सहारा, कृषक ना होगा बेसहारा, जुड़ेगा खुशियों से नाता, कटेगा सुख से बुढ़ापा, सुरक्षित होगा अन्नदाता, सुरक्षित होगा अन्नदाता।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना से लघु सीमांत किसानों का भविष्य होगा सुरक्षित।
और 60 वर्ष की आयु से तीन हजार रूपए मासिक पेंशन होगी सुनिश्चित।
पचपन रुपए से दो सौ रुपए की मासिक किश्त देकर प्रवेश कर सकते हैं 18 से 40 वर्ष तक के किसान।
इस अंशदायक योजना में सरकार देगी बराबर का योगदान।
सभी किसान भाई बहन इस योजना के लाभ के लिए जन सेवा केंद्र में जाएं।
और अपना निशुल्क नामांकन कराएं।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना, अन्नदाता के परिश्रम को संबल, पेंशन से सुरक्षित उनका कर। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी।
कार्यक्रम किसान की बात और किसान की बात कार्यक्रम में आप आप जान ही पा रहे हैं कि सरकार की योजनाओं के जिक्र हो रहे हैं। ढेर सारी योजनाएं सरकार द्वारा हमारे किसान भाइयों को दी जा रही हैं और उन्हीं योजनाओं का फायदा हमारे लाभार्थी उठा रहे हैं। तो आज कुछ ऐसी ही कहानी आपके साथ हम लेकर आए हैं। हमारे साथ जुड़ रहे हैं लाभार्थी हेमा, जो कि डेयरी योजना से जुड़ी और आज मेरी कहानी मेरी जुबानी के अंतर्गत सुनते हैं। आइए इन लाभार्थी की बातचीत।
हेमा है और मैं गांव ताजनगर से हूँ। डेयरी का काम करते हैं जिसमें मेरे पास पांच पशु हैं। हम लगभग दस साल से पशु पे काम कर रहे हैं, डेयरी उत्पादन पे, और हमारा दूध गुड़गांव और दिल्ली एनसीआर तक सप्लाई किया जाता है। एनआरएलएम से जुड़े हुए हैं, हमने अपने सेल्फ हेल्प ग्रुप जोड़ा हुआ है, उससे हमें सरकार की तरफ से बहुत सी सहायताएं मिलती रहती है समय समय पर। जैसे पशुओं से रिलेटेड लोन हो गया, पशु धन योजना जिसे हम बोलते हैं, कभी भी हमें जरूरत होती है तो हम पशुओं के लिए लोन ले सकते हैं। दूसरा, हमें समय समय पर हमारे पशुओं का टीकाकरण होता है, रजिस्ट्रेशन होता है कि यदि कोई भी मिसहैपनिंग हो जाती है तो हमें वहां से कुछ राशि प्राप्त हो सकती है। दूसरा, यदि जब भी हमें कोई अपना काम बढ़ाना है, यदि पशु से रिलेटेड, जैसे दूध उत्पादन हो गया या फिर जैसे डेयरी के प्रोडक्ट्स हो गए, तो उसके बारे में भी हमें सरकार की तरफ विभिन्न प्रकार की ट्रेनिंग्स दिलाई जाती हैं कि किस प्रकार से हम अपनी दूध की क्वालिटी को बढ़ा सकते हैं। तो उससे जुड़कर हम बहुत सी चीजों में मतलब सीखते हैं और आगे अपने दूध की सप्लाई को और बेहतर करते हैं। इसलिए सभी पशुओं का ना रजिस्टर्ड करवाया हुआ है, तो उस पर वो एक नंबर भी पशुओं पर डाल के जाते हैं, मतलब कोई दिक्कत होती है तो वो पशु बीमा हमें लास्ट में दिलाया जाएगा। मार्केटिंग के लिए भी सरकार की तरफ से बहुत सारी बताई जाती है योजनाएं कि आप कहाँ पर किस हिसाब से आप मार्केटिंग कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। जहाँ पर भी जैसे रूडसेट हो गया, सिकोपुर हो गया, और भी जो भी संस्थान होते हैं कृषि विज्ञान केंद्र, तो वहाँ पे समय समय पे हमें फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग दी जाती है। दूध उत्पादन को बढ़ाने के लिए घास की हमें ट्रेनिंग दी गई थी कि इस प्रकार की घास को अगर हम उगाते हैं तो उससे अगर हम थोड़ी थोड़ी मात्रा में अपने चारे के साथ मिलाते हैं तो उससे भी दूध में बढ़ोतरी होती है। दूसरा, जब हमें चारे की आवश्यकता होती है तो उसमें भी सरकार की तरफ से हमें छूट दी जाती है, कम दामों पे हमें चारा उपलब्ध करवाया जाता है। इस योजना से जुड़ के बस मैं इतना ही कहना चाहती हूँ कि हमें इसका बहुत लाभ मिला है और जो भी हमारी ग्रामीण महिलाएं हैं जो इस तरह का काम कर रही है, तो मैं चाहती हूँ कि वो भी सरकार की इस तरह की योजना के साथ मिले, क्योंकि जो सरकार होती है वो हमें कहीं ना कहीं एक तो कम दामों पे उपलब्ध कराते हैं, दूसरा अच्छी क्वालिटी किस तरीके से हम बेहतर बना सकते हैं अपने चीज की, उत्पाद की, वो हमें सिखाती है, जिससे एक तो गुणवत्तापूर्ण चीज हमें मिलती है और लाभ तो मिलता ही मिलता है। तो दोनों ही काम होते हैं, एक तो हेल्थ भी बनती है, दूसरा वेल्थ भी बनती है। ऐसी स्कीम जो सरकार समय समय पर उपलब्ध कराती है उसकी जानकारी हमें होनी चाहिए।
बिल्कुल, और ये सुना आपने कि सरकार द्वारा योजनाओं की जानकारी हमें होनी चाहिए। हेमा जो कि डेयरी योजना से जुड़ी, और ये कार्यक्रम अभी आप सुन रहे थे मेरी कहानी मेरी जुबानी के अंतर्गत।
बिल्कुल सीमा, बहुत सारी कल्याणकारी योजना सरकार चला रही है और हमारे जो किसान बहन भाई हैं उनका लाभ भी उठा रहे हैं, जैसा कि अभी एक लाभार्थी ने अपने जो अनुभव है वो साझा किए और डॉक्टर साहब ने भी बहुत सारी योजनाएं बताई।
जी। हम्म।
अभी योजना तो बहुत सारी है, लेकिन आज हम खासकर जिस योजना के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं, जिस उसका नाम है प्रधानमंत्री किसान समृद्धि योजना। और हमारे किसान मित्र इस योजना के बारे में कुछ भी जानना चाहते हैं तो सीधे फोन कर सकते हैं। नंबर वही है शून्य एक एक दो तीन चार दो एक शून्य आठ दो इस पर।
जी हाँ, तेईस बयालीस दस बयासी पे हम बात कर रहे हैं। और
डॉक्टर साहब, आज का जो हमारा विषय है प्रधानमंत्री किसान समृद्धि योजना, तो सबसे पहले आपसे ये जानना चाहेंगे कि आखिर ये जो प्रधानमंत्री किसान समृद्धि योजना क्या है?
प्रधानमंत्री किसान समृद्धि योजना की अगर हम बात करते हैं तो ministry of chemical and fertilisers जो है हमारा रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय, उसके तहत इस योजना को लागू किया जा रहा है। और खासकर आमतौर पर हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में देश भर में जो कृषि का सामान बेचने वाली खुदरा दुकान है,
हम्म, हम्म,
हम्म।
जो खाद बीज और इस तरीके की इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड बेचते हैं, उनकी संख्या लगभग सवा तीन लाख है पूरे देश में। तो वो सवा तीन लाख जो खुदरा बाजार वाली दुकान है, जो खाद बीज का व्यवसाय करते हैं, उन लोगों को और समृद्ध करके, निपुण करके, उनको परिवर्तित करके और प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्र के
जी।
जी।
रूप में उनको अहमियत दी जा रही है, उनको बदला जा रहा है। और इसकी शुरुआत की राजस्थान के सीकर में प्रधानमंत्री जी ने, तो एक साथ एक लाख पच्चीस हजार दुकानें थी खुदरा, उनको प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्र में परिवर्तित किया गया। और फेज मैनर में जो सवा तीन लाख टोटल हैं उन सबको बदला जाएगा। साथ ही साथ ऐसे केंद्र और भी खोलने की योजना है। इन केंद्रों को प्रधानमंत्री किसान समृद्धि योजना में परिवर्तित करने का क्या उद्देश्य है? तो सीधे तौर पर किसान भाइयों को खेती किसानी की जो जानकारी है उसको और सटीक तरीके से किसानों तक पहुंचाने के लिए इन केंद्रों को काम में लिया जाएगा। केंद्रों को काम में लेने से मतलब एक तो हमारी जितनी भी योजनाएं हैं जिनकी हम अभी चर्चा कर रहे थे,
जी जी।
हम्म, जी।
और भी बहुत सारी योजनाएं कृषि के कल्याण के लिए, उनकी जानकारी किसान भाइयों को ये लोग देंगे।
जी।
इसके अलावा खाद, बीज, उर्वरक जो भी लेंगे वो सब चीज़ों के साथ साथ कृषि के यंत्र हैं वो भी इन केंद्रों पर किसान भाइयों को उपलब्ध होंगे वाजिब दामों पर।
जी। जी।
और मिट्टी की जांच, पानी की जांच या हमारे जो बीज हैं उनकी गुणवत्ता की जांच, ये सब के लिए भी वहाँ पर सुविधाएं होंगी और सरकार इसमें सहयोग करेगी।
जी। हम्म, हम्म, जी।
इन लोगों को प्रशिक्षित भी किया जाएगा और इनको साधन संपन्न बनाने के लिए भी सरकार मदद करेगी।
हम्म,
तो इसलिए इनका नाम किसान समृद्धि केंद्र रखा गया है।
जी।
किसान अपने ही इलाके में, अपने ही क्षेत्र में, अपने गांव में या आसपास इन केंद्रों पर जाकर के कोई भी शंका अगर खेती किसानी के काम में होगी, कोई मदद लेना चाहेंगे तो निश्चित तौर पर।
हम्म, हम्म, जी। तो ले सकते हैं। जी, जी।
जी
और यहाँ पर हमारे साथ लाइन पर जुड़ रहे हैं। हेलो।
हेलो।
हाँ जी सर नमस्कार, अपना नाम बताइए और अपना सवाल रखिएगा।
नमस्ते सर।
नमस्ते जी, नमस्ते
मैं ये कह रहा हूँ कि किसान समृद्धि योजना का जो कार्यान्वयन हो रहा है वो हमारी करीब तीनों किस्तें हमारी रुक गई हैं।
जी, अच्छा।
हाँ, वो अभी तक मतलब इशू नहीं हुई है। वहाँ एप्लीकेशन भी दिया तो वो कहते एक महीना में पंद्रह दिन में आ जाएगी।
अच्छा, मैं ये बता देता हूँ, एक तो किसान समृद्धि केंद्र की जो हम चर्चा कर रहे हैं वो और किसान सम्मान निधि, ये दोनों सेपरेट योजना है, जिसके किसान सम्मान निधि के तहत तो किसानों को तीन समान किस्तों में दो हज़ार रुपये की तीन समान किस्तों में सालाना छः हज़ार रुपये एक किसान परिवार को मिलते हैं।
हाँ। हाँ मिलते हैं।
तो हो सकता है आपको एक भी किस्त नहीं मिली, आप उसके लिए पात्र हैं। अगर हैं तो निश्चित तौर पर आपने रजिस्ट्रेशन कहीं कराया होगा।
हम हम हमारे पास पचास डिसमिल ज़मीन है। अभी तक तो मिल रही थी लेकिन अभी ये जनवरी से लेके अभी तक जो मिली है वो हमारी सब रुकी है सर इसका कोई उपाय?
नहीं, इसका आप ऐसा कीजिए, जो जन सूचना केंद्र है आपके आसपास, एक तो उस पर जाकर के उस पर वो पूरा स्टेटस आपका देख के बताएँगे, इन्फॉर्मेशन वो पूरी दे देंगे किस वजह से रुका हुआ है, कोई स्पष्टीकरण कुछ मांगा होगा। एक तो ये तरीका है।
मांगा था तो मैंने दे दिया था उनको। वो एक महीना के लिए बोले हैं तब से मैं देख रहा हूँ छह महीना हो गए वो एक किस्त और जारी हो गई।
तो नहीं, उनसे बात करो। इसके अलावा आपके क्षेत्र में नोडल ऑफिसर भी हैं इसके, वहाँ पर भी आप चर्चा कर सकते हैं इस बारे में। कोई ना कोई कमी की वजह से वो रुकी होगी, कमी में सुधार होते ही आपको पैसा मिलेगा।
और डॉक्टर साहब, जैसे कि अभी पात्रता की बात हुई, तो जैसे किसान समृद्धि योजना है तो इसमें क्या पात्रता रहेगी?
जी। किसान समृद्धि योजना का जैसे मैंने जिक्र किया, जो फिलहाल अपनी चाहे कृषि के बीज हों, उपकरण हों, केमिकल फर्टिलाइजर हो, उसका जो व्यवसाय कर रहे हैं या खुदरा दुकान जिन लोगों की
हम्म। हम्म हम्म।
हम्म।
हैं, वो फर्स्ट फेज में उनको ये सुविधा दी जा रही है, उनको उसमें परिवर्तित किया जा रहा है समृद्धि केंद्र में।
हम्म। हम्म।
समृद्धि केंद्र का मतलब सिर्फ यही नहीं कि वो खाद बीज बेचते रहें, उसके साथ साथ वो किसान मित्र की तरह एक काम करें, उनको ज्ञान भी मतलब प्रोवाइड किया जा रहा है ट्रेनिंग दे करके, तो वो सरकार की योजनाओं की जानकारी भी दें और जहां वाजिब नहीं हो केमिकल फर्टिलाइजर को अवॉइड करने की वो सलाह दें।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा मिट्टी और ये इसकी पानी या खाद और जो उपकरण हैं उन सब की जांच के बारे में भी वो।
जी, और यहाँ पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। हेलो।
दिल्ली से बोल रहे हैं, बिहार के हैं। जिसके पास जमीन उसी को किसान समृद्धि योजना मिलेगा।
कोई जाएगा ही क्यों जिसके पास जमीन नहीं है किसान समृद्धि केंद्र पर, तो क्यों वो तो खेती की बात करेंगे, वो अपना बीज बेचेंगे, अपना केमिकल फर्टिलाइजर बेचेंगे, है ना, इसके अलावा कृषि के यंत्र बेचेंगे।
हम्म।
इसके साथ साथ किसानों को एक अच्छी सलाह, कोई भी उनको शंका है, किसी योजना की जानकारी लेनी है तो
नहीं सर, हम उसके बारे में बोल रहे थे जो
जी
वो देंगे।
जैसे छः हजार रुपये
जी किस
नहीं,
मिलता है सालाना।
जी जी किसान सम्मान निधि के बारे में बोल रहे हैं।
वो तो जिनके पास जमीन है उन्हीं को किसान माना गया है, उन्हीं को मिलेगी।
हाँ जी जी बिल्कुल।
जिसके पास जमीन नहीं है उसको किसान सम्मान निधि देने का मतलब ही नहीं है, क्योंकि जिसके पास जमीन नहीं है उसको किसान नहीं माना गया है।
जी, और
तो इनको इनके सवाल का जवाब मिल गया होगा। डॉक्टर साहब, किसान समृद्धि केंद्रों की हम बात कर रहे हैं। हमारे किसान बहन भाई को मन में ये भी बात सवाल रहता होगा कि जो भी समृद्धि केंद्र है, क्या उनको यहाँ पर सस्ते दामों पर खाद बीज और जो भी चीज़ें हैं वो मिलेंगी?
बिल्कुल वाजिब दामों पर, क्योंकि सरकार उस सबको मॉनिटर करेगी, उनको ऑथराइज किया गया उस काम के लिए।
जी।
तो एक तो गुणवत्ता, अच्छी गुणवत्ता की, ये नहीं कि कोई भी बीज आपने बेच दिया, मिसगाइड कर दिया।
हम्म।
हम्म,
मिट्टी की जांच, पानी की जांच या बीजों की जांच, उसकी भी सुविधा है।
जी जी
उर्वरकों की भी जांच, अगर उर्वरक में कोई शंका है, उनको लगता है, तो उसका भी टेस्ट वहां कराया जा सकता है।
जी।
तो निश्चित तौर पर इसमें कोई शंका नहीं है क्योंकि ऑथराइज है सरकार द्वारा।
और इसमें डॉक्टर साहब रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से किया जा सकता है इस योजना में?
इसमें जो कृषि अधिकारी हैं वहाँ पर
जी जी।
हाँ हाँ।
लोकल, उनसे संपर्क करके इसके लिए अप्लाई करना पड़ता है और हमारा मैनेज संस्थान वैसे ट्रेनिंग भी कराता है इस काम के लिए, तो वो भी उसमें ज़्यादा खर्चा नहीं होता, वो ट्रेनिंग भी लेके, क्योंकि उनको थोड़ा इस चीज़ का ज्ञान होना चाहिए।
जी। जी।
इसके अलावा बाद में भी जब कृषि समृद्धि केंद्र बनने के बाद जब जब ज़रूरत पड़ेगी सरकार उनका जो ज्ञान अर्जन है उसको बढ़ाने के लिए कार्य करेगी।
कहते हैं कि एक परिवार से इस योजना में कितने लोग जुड़ सकते
वैसे तो एक परिवार से एक ही जुड़ सकता है, ये है या किसान सम्मान निधि है, जैसे परिवार की परिभाषा ही हमारी योजनाओं में है, पति पत्नी और नाबालिग बच्चे, उसको एक यूनिट माना गया है,
हैं? जी एक।
जी जी।
वो एक इसमें ले सकता है इसका लाभ।
जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, बहुत सारी बातें आपसे हमने की हैं और टाइम हमारे पास बहुत ही कम है, तो चलते चलते और भी कुछ हमारे किसान बहन भाइयों को बताना चाहते हैं इस योजना के बारे में जो छूट गया हो तो आप बता सकते हैं।
मैं यही बताना चाहूँगा कि हमारे किसान भाइयों को हालांकि पिछले सालों में काफ़ी उनको जागरूक किया गया है, जागरूक रहें, सजग रहें, कोई भी शंका समस्या हो, एक तो हमारा टोल फ्री नंबर है कृषि मंत्रालय का अठारह सौ एक सौ अस्सी पंद्रह इक्यावन, इसको हम बोलते हैं किसान कॉल सेंटर।
जी। हाँ सर, वो ज़रूर बताइएगा हम। जी।
सुबह छः बजे से रात्रि दस बजे तक ये मुफ्त सेवा है। आप अपने लैंडलाइन से, मोबाइल से, किसी भी फ़ोन से करें।
जी।
और खासियत है देश की 22 प्रमुख भाषाओं में आपको जवाब देने के लिए हमारे एक्सपर्ट हैं, वो होते हैं तमिल, तेलुगु, मलयालम, हिंदी, सब में आपको जवाब जो आपकी भाषा है उसमें मिलेगा।
जी जी। जी जी। तो डॉक्टर साहब बहुत अच्छी जानकारी दी आपने आज प्रधानमंत्री किसान समृद्धि योजना के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
आपका भी आभार।
और इसी के साथ एक कार्यक्रम से मैं सीमा सती।
और मैं शशि कपूर लेते हैं आपसे अनुमति।
जी हाँ, नमस्कार।
नमस्कार।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।